एटियल टीवी भरोसा अलवर का नमस्कार आप देख रहे हैं एटियल टीवी और आपके साथ मैं हूँ साची गुपता वक्त हो चला है स्पीड नियूज का कॉंग्रेस ने विदान सबक टिक्टो को लेकर मशक्कत की तेज दाविदारों ने अलवर पहुचे केंद्रिय परवेख्षक को सौपी बायोडाटा अलवर शहर से अजय अग्रवाल के अलावा कमलेश सैनी और नीलेश खंडिलवाल ने भी किया आविदन भाजपा ने केंद्रिय मंत्री शेखावत की मौजूदगी में किया चुनावी चुनतन हर सीट पर कमल खिलाने का है आवाहन चुनाव को देखते हुए पोस्टर वार हुआ शुरू शहर के अनेक चौराहों पर टंगे दाविदारों के पोस्टर युवक पर हमला कर लूटे करीब सबाद दो लाक रुपए चौपाना की थाना शेतर में हुई वारदात गैंग रेप के तीन साल बाद भी खौफनाक हाथसे को नहीं भूली पीड़ी था पैनिक अटेक के चलते अलवर के अस्पताल में जारी है इलाज वहीं आरोपी को हुई है बीस साल की सजा दुशकरम के दोशी एसाई को पॉक्सो कोर्ट ने दी दस साल की कैद अरवली विहार में तैनात एसाई ने महिला को शादी कर दिया था जहासा रोड लाइट और सफाई व्यवस्था को लेकर कलेक्टर से मिले शहर विदायक महापौर और भाजपा के अनेक पाडशत भी रहे मौजूद चंद्रयान तीन की आतिहासिक सफलता पर अनेक वर्गों ने जताई खुशी पिरदानमंत्री मोदी के कुशल नेतत्व को भी बताया गया वज़ा रोडवेज के पूर्ण सरकारी करण की उठाई गई मांग संयुक्त करमचारी फेडरेशन ने बस स्टैंट पर की सभा मत्स युनिवर्सिटी के कार्मिकों ने किया सद बुद्धी यग्य पैंशन की विसंगतियां दूर करने की हैं मांग एक्स्प्रेस हाइवेज पर सनातन गौरक्षा दल पर हुई फाइरिंग स्पी से मिलकर दल के सदस्यों ने बताया घटना क्रम अलवर को संबाग बनाने पर बुद्धी जीवी वर्ग ने दिया जोर वहीं अग्रसेइन चिकित साले में चला हस्ताक्षर अभियान उद्योगों को बड़ावा देने के लिए लगेगा शिविर 25 अगस्त को मत्सय उद्योग संगभवन में होगा आयोजन आज कॉलिज में मेगा रोजगार मेले की जारी है तैयारी 25 अगस्त के मेले के लिए अब तक 11,000 ने कराया पंजियन इंद्रा गांधी स्टेडियों में शुरू हुआ एथलेटिक सेंटर केंद सरकार की खेलू इंडिया के तहत हुई शुरूआत अलवर में भाजपा शक्ति केंद्र पर हुई बैठक यूपी सेयाए प्रवासी विधायक अशोग कोहली भी हुए शामिल भाजपा ने राजस्थान में भारी अववस्था कर लगाया आरोप मतुरा सेयाए एमेले चौधरी ने कहा यूपी में है कानून का राज नू में फिर से प्रस्तावित धार्मिक यात्रा में अलवर जुले से जाएंगे प्रतिनिधी रामगड के भाजपा नेता इंद्रपाल सिंग ने किया एलान सद्बावना बढ़ाने के लिए होगी किसान महा पंचायत 26 अगस को ग्राम शीतल के समीप होगा आयोजन महावर महिला विकास संग ने मनाया तीजोट सब मोती डूंगरी शेतर में हुआ आयोजन मंत्री जूली ने मोती डूंगरी कारयले में सुनी समस्याएं अधिकारियों को निराकरण के दिये निर्देश जल भराव की समस्या को लेकर कलेक्टर से लगाई गई गुहार, नौगाम और चंडीगर बास में दस साल से कायम है समस्या ठाना गाजी विदायक ने शेतर की समस्याओं से अफसरों को करवाया अफगत जुला कलेक्टर और स्पी ने की मुलाकात दिव्यांग बच्चों के लिए आवासी विद्याले बना सहारा, अलवर के स्कीम आठ में हो रहा है संचालन मचाडी में प्रवासी विदायक ने ली समन्वे समिती की बैठक राजगड लक्षमनगड के भाजपा कारिकरता रहे मौजूद टिकेट के दावेदार पर चड़ा भगवा रंग गाड़ी को भी रंगवाया, अलवर ग्रामीर से दावेदार हैं देश राज खरेरा, वहीं खरेरा ने अलवर समेद प्रदेश भर में भेष्टाचार बढ़ाने के लगाए आरूप धर्मराज मीरा को बनाया प्रदेश संयोजक, युवा नीती और अनुसंदान विभागने की न्युक्ती आटीसी अध्यक्ष धर्मेइद राठोड से मिले माला खेडा शेतर के प्रतिनिधी, अलवर ग्रामीर और प्रदेश से जुड़े मुद्दो पर की चड़्चा नारायनपुड शेतर में कई स्थानों पर किया गया पौधारो पड़, सरपंच प्रेंग का नरूका ने लोगों को किया प्रेरित सड़क दुरगटना के जखमी को मंतरी जूली ने पहुचवाया अस्पताल, मेगा हाईवे पर सोहनपूर के समीफ हुआता हाथसा अकबरपुर शेतर में बारिश से किसानों के खिले चहरे बाजरे की फसल को मिलेगा जीवनदान उम्रेन में निश्युलक मोबाईल लेने के लिए लगी भीड पंचाय समीती में हो रहा है वित्रण अकबरपुर में की खादी पदार्थों की जाच मोबाईल वैन के जरिये जाची गुडवत्ता चंद्रयान लेंडिंग को लेकर अकबरपुर में दिखा उत्सहा बच्चों ने देश के व्यग्यानिकों पर जताया गर्व रामगर्ण में कॉंग्रेस प्रभारी हिम्मस सिंग ने ली बैठक मदभेदों को भुला कर पार्टी को जिताने पर दिया जोर पूर ग्रह मंत्री बाबू संपत राम की पुन्यतिती पर निकाली गई रैली किशनगर बास शेत्र में किया गया आयोजन ग्राम मूनपूर में भाजपा ने चलाया सदस्यता अभियान मत्रा सयाय विधायक राजेश चौधरी भी रहे मौजूद बाबा मोहन राम मेले के मद्दे नजर व्यवस्थाओं का लिया गया जैजा बिवाड़ी एस्पी ने मंदिर परिसर का किया दौरा सीवरेज लाइन के पाइप को जोहड में डालने का किया गया विरोध ग्राम गहनकर के ग्रामिडों ने सीम के नाम सौपा ग्यापन कोट पुतली के बीजीम अस्पताल में सोनोग्राफी के गड़बडाय इंतजाम मरीज को दो दिन तक करना होता है इंतजार ठगी पीडित जमा करता परिवार ने कलेक्टर को दिया ग्यापन डूबी हुई रकम वापस दिलाने की उठाई मांग हनी ट्रैप के जरीए रकम एटने वाले गैंग का किया खुलासा एक आरोपी हुआ ग्रफतार लॉट्फ्री निकालने का जहासा देने वाले दो बदमाश दबोचे गए अलवर पुलिस ने एक दरजन से ज्यादा घटनाओं का किया खुलासा स्पीड निउस में फिलाल इतना ही मुझे दीजी अजाज़त पर आप देखते रही एटियल टीवी क्योंकि खबरें हम दिखाते हैं वही जो आप के लिए होती हैं रोजमर्रा के सामान की बेहितर क्वालिटी के साथ आपके भूजन के स्वाद को भी बढ़ाने आ गया है बहुरानी सुपरमार्ट प्राइवेट लिमिटेड अलवर यहां मिलेंगे आपको शुद्ध और हेल्दी उत्पाद इनमें शामिल है शुद्ध लाईची, मुल्तानी मिटी सोप, स्वादिस छोले भिटूरे के लिए छोले और मैदा काला नमर स्वाद और शुदिता की पैचान स्पेशल पुहा, नीम बातिंग सोप, शुद्ध मसाले, स्वादिस्ट वेंजनों के लिए बेसन, चक्की फ्रेश आटा, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, शुद्ध सूजी, चीनी सहित, अन्योद पाद निकटम स्टोर पर जाएं या वाट्सेप करके ओनलाइन ओडर पाएं और खर बेटे डिलीवरी पाएं फरनीचर का 32 साल पुराना जाना माना नाम राहुल डेकोर यहां आपकी लाडली बिटिया के लिए अत्वा अपने घर के लिए सभी प्रकार का सागवान का फरनीचर उपलब्ध है डबल बेड, ड्रेसिंग टेबल, सोफा सेट, सागवान एवं कपड़े वाले तथा सेंटर टेबल, भट्टी कलर, स्टील अलमारी, ब्रांडेड, एवं सोफ्टी, फोम के गद्दे आपकी नाप तोल से बनाए जाते हैं सभी सावान एक ही छत के नीचे उपलब्ध हमारा पता है अलवर बोर्ड जैस्मन तिरायत से पहले कटी घाटी अलवर कॉंटेक नमबर 9414019769 and 9414019768